Friends, welcome back to my channel. और आज मैं आपको बता रही हूँ प्रीमिक्स से कैसे केक स्पंज बनाया जाता है और आइस केक के लिए कौन सा प्रीमिक्स यूज़ किया जाता है। तो फ्रेंड्स, जो आइस केक में जो स्पंज यूज़ होता है वो प्रीमिक्स का ही है और बेकरीज में भी वही यूज़ किया जाता है और होम बेकर्स भी वही यूज़ करते हैं। और जो हमारे नॉर्मल केक होते हैं जो हम डेली बनाते हैं, शुगर, दही, चीनी और अंडा डाल के बनाते हैं, ये टेस्ट के लिए बहुत ही बढ़िया होते हैं। बट इससे हम आइसिंग नहीं कर सकते फ्रेंड्स। इससे क्या होता है, टेस्ट नहीं आती, जो बेकरी वाली टेस्ट चाहिए वो वाली नहीं आती। तो इससे हम प्रीमिक्स से बेकरी वाली टेस्ट लेके आ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, प्रीमिक्स बहुत ही है यूज़ करने के लिए, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का है और मुझे प्रीमिक्स बेस्ट लगता है आइस केक में। और आइस केक में प्रीमिक्स ही यूज़ किया जाता है। तो ओनली प्रीमिक्स से कैसे स्पंज बनाया जाता है वो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और मैं गोदरेज का प्रीमिक्स यूज़ करती हूँ फ्रेंड्स। आप चाहिए तो अलग अलग कंपनीज भी ले सकते हो, ज़रूरी नहीं एक ही कंपनी यूज़ करना है, हर कंपनी का प्रीमिक्स बेस्ट होता है। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ गोदरेज का यूज़ करती हूँ और मैं आगे आपको दिखाऊंगी कि मैंने प्रीमिक्स से कैसे स्पंज बनाया है और क्या-क्या डालना चाहिए उसमें, क्या-क्या नहीं। और ओनली रेडीमेड प्रीमिक्स को आपको कोई ज़्यादा उसमें डालने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही ईजी और आसान तरीके से मैंने बताया है। तो चलते हैं फ्रेंड्स रेसिपी की ओर।
फ्रेंड्स, मैंने यहाँ घर का कप लिया है और इसी कप से हम दो कप वेनिला रेडीमेड प्रीमिक्स लेते हैं। आपके पास मेजरमेंट वाला कप है तो 240 ml के कप से टू कप लेना है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके अच्छे से मिक्स करते जाना है। गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। और जैसे ही गाढ़ा हमारा बैटर बनता है वैसे आपको थोड़ा थोड़ा पानी इसमें ऐड करते जाना है और इस तरीके से आपको मिक्स करते जाना है, गुठलियाँ नहीं रखनी है फ्रेंड्स। और ये वेनिला रेडीमेड प्रीमिक्स है और ये वन के जी का पैकेट आता है। और यहाँ में इस तरीके से वन के जी का पैकेट आता है और ओनली आपको लाना है और इसमें पानी, एक चम्मच ऑयल ऐड करके मिक्स करके आपको गैस के ऊपर बेक कर लेना है। और यह हमारा बैटर देख सकते हो कितना थिक हो गया है। इस तरीके से हमारा बैटर होना चाहिए। तो मैंने यहाँ ऑयल लिया है और एक चम्मच जितना हमें यहाँ ऑयल डालना है। तो फ्रेंड्स, इसे भी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो फ्रेंड्स, आप वेनिला प्रीमिक्स से कौन सा भी आइस केक बना सकते हो। तो ये लिया है मैंने इमल्शन और ये पाइनएप्पल इमल्शन है। आप इमल्शन नहीं है तो ऐसे भी बना सकते हो। मैं इमल्शन इसलिए डाल रही हूँ और टेस्ट मतलब फ्लेवर दे रही हूँ इसको पाइनएप्पल का, क्योंकि जो एक दीदी है वो प्रेग्नेंट है और उनको मैंने एक, एक बार कप केक बना के दिया था प्रीमिक्स यूज़ करके, तो उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आया था। तो दीदी ने बोला कि और एक मुझे चाहिए खाने के लिए, तो इसलिए मैं आज बना रही हूँ और आपके साथ भी शेयर कर रही हूँ। हम थोड़ा देंगे और बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो ये देख सकते हो फ्रेंड्स, इसका बैटर और कितना थिक और कितना सॉफ्ट बना है। और फ्रेंड्स, ये रेडीमेड प्रीमिक्स है, इसमें आपको कुछ ऐड करने की ज़रूरत नहीं है और आइस केक इससे ही बनता है। तो फ्रेंड्स, आपको कोई भी इसके बारे में डाउट हो तो कमेंट में ज़रूर पूछना।
मैंने यहाँ फ्लेवर इसलिए ऐड किया है कि वो दीदी को फ्लेवर चाहिए था। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने घर का ही टिन लिया है और ये नॉर्मल पेपर लिया है और कोई बटर पेपर का यूज़ नहीं किया कि हर किसी के पास बटर पेपर अवेलेबल नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से यहाँ मैंने कट कर लिया है हमारे जुगाड़ू तरीके से, यहाँ मैंने कोई कैंची का भी यूज़ नहीं किया। और इस तरीके से ऑयल लगा के अच्छे से आपको टिन को ऑयल लगा लेना है, कोई आपका मैदे का और डस्ट का कोई किसी का भी यूज़ नहीं करना है। और बहुत ही ईजिली हमारा जो स्पंज है वो बन के रेडी होता है। तो हमारा जो बैटर है वो पूरा बैटर इसमें डाल लेना है। तो फ्रेंड्स, अभी भी मैं बताती हूँ आपको, ये वेनिला रेडीमेड प्रीमिक्स है, इसमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। एक चम्मच ऑयल डाला है मैंने और पानी डाला है और इसी के ऊपर आपको गैस के ऊपर बेक कर लेना है। और फ्लेवर चाहिए तो इस तरीके से मैंने जैसे फ्लेवर दिया है, एक दो एक ही बूंद डाला है फ्रेंड्स मैंने इमल्शन का। इमल्शन मतलब इसेंस और इमल्शन दोनों एक साथ होते हैं, उसे बोलते हैं इमल्शन, और इसेंस अलग होता है। तो यहाँ मैंने पतीला लिया है और ये मैं डेली इसमें ही केक्स बनाती हूँ, ice केक। तो मैंने यहाँ स्टैंड रखा है, नमक रखा है और एकदम धीमी आंच पे थर्टी फाइव मिनट के लिए इसे बेक होने देते हैं। तो फ्रेंड्स, बहुत ही गर्म है और ये देखिए मेरे हाथ से प्लेट निकल गया। और आपके पास पतीला है तो पतीला में बनाइए, नहीं तो कढ़ाई में भी आपका केक बन के रेडी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, मैंने पिछली वीडियो में देखा है कि कढ़ाई में कैसे बनाते हैं सूजी के केक में। तो फ्रेंड्स, ये देखिए हमारा स्पंज बन के रेडी है, थर्टी फाइव मिनट्स हो गए हैं। तो मैंने यार यह टूथपिक और इस तरीके से देख लेना है, ये देखिए कितना क्लीनली निकल रहा है हमारा स्पंज। और फ्रेंड्स, इसी से हमारे जो ice केक है वो बनते हैं। और पाइनएप्पल केक तो मैं यही पूरा यही प्रोसेस यूज़ करती हूँ जो अभी मैंने आपको दिखाया है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए हमारा स्पंज और कितना सॉफ्ट और कितना स्पंजी बनाया है। और मैंने पहले बार आपको क्यों इसके बारे में जानकारी दी है, क्योंकि सबको नहीं पता होता है कि ice केक किस, किस किससे बनता है और ice केक प्रीमिक्स से बनता है। बेकरी में भी यही यूज़ करते हैं और होम बेकर्स भी यही यूज़ करते हैं। फ्रेंड्स, आप फिर भी आपको कोई डाउट हो तो कमेंट में ज़रूर पूछना। तो फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने इस तरीके से निकाल दिया है इसे भी। ओनली आपको प्रीमिक्स से स्पंज बना के खाना है तो ये बहुत ही टेस्टी और यमी बनता है। तो इसमें फ्लेवर मैंने इसलिए डाला है क्योंकि बहुत ही टेस्ट बढ़ता है। फ्लेवर देने से क्या होता है, टेस्ट बढ़ता है। तो फ्रेंड्स, इसीलिए कितना स्पंजी बना है आप देख सकते हो और इजीली आप बना के खा सकते हो। इसी तरीके से मैंने दिखाया है। तो फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी आपको थोड़ी भी यूज़फुल लगती है तो एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। और फ्रेंड्स, घर में ढेर सारे काम करके ये देखिए मेरे हाथ में सूजन आ गई है और इस सूजन के लिए क्या करें, आप कोई घरेलू नुस्खा हो तो ज़रूर बताइएगा कमेंट में। और ये देखिए हमारा स्पंज और कितना स्पंजी बना है। फ्रेंड्स, मैंने पाइनएप्पल इमल्शन का यूज़ किया है, इसमें कलर और फ्लेवर दोनों होते हैं, तो वो स्किप करना चाहते हैं तो आपका स्पंज वाइट बन के रेडी होगा। तो फ्रेंड्स, बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी बना है। मैं कट भी करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितना स्पंजी कट हो रहा है ये और बहुत ही इजीली आप ज़रूर ट्राई करिएगा और ये आइस केक में ही यूज़ होता है। तो फ्रेंड्स ये पाइनएप्पल फ्लेवर मैंने बनाया है तो इसके अब हम केक में आइसिंग कर सकते हैं और ये आइसिंग के लिए रेडी है। तो फ्रेंड्स ये अब मैं खाने के लिए बनाई हूँ और जो हमारी दीदी है उनको भी देना है मुझे। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितना स्पंजी बनाया है। प्रेगनेंट लेडीज़ को कभी मना नहीं करना चाहिए फ्रेंड्स और झटपट मैं अभी देने वाली हूँ उनको और कितना स्पंजी बना है आप देख सकते हो मैं कितना स्पंज करके आपको दिखाया है और ये प्रीमिक्स से बना है, कौन कहेगा। आप प्लेन भी रख सकते हो और मैंने पाइनएप्पल फ्लेवर में बनाया है। अब इससे हम आइसिंग केक भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसके बारे में आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट में ज़रूर पूछना, बहुत ही यम्मी है। अभी मैंने खा भी लिया यहाँ और अब ज़रूर ट्राई करना फ्रेंड्स।
देख ही लिया होगा कि, कि प्रीमिक्स का केक कितना स्पंजी बनता है। और और एक बार मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए मैंने बीच का एक पीस कट भी कर दिया है और कितना सॉफ्टी और स्पंजी बना है, आप देख सकते हो। और आइस केक में यही यूज़ किया जाता है। आज तो मैंने इसे फ्लेवर में बनाया है, ओनली मैंने यहाँ फ्लेवर डाला है। आप बिना फ्लेवर के भी वाइट स्पंज बना सकते हो, बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। और बेकरीज में यही केक यूज़ किया जाता है आइस केक बनाने के लिए, तो आप इजीली आपको आप इसे यूज़ कर सकते हो आइस केक बनाने के लिए। तो ट्राई ज़रूर करना फ्रेंड्स। और बच्चों को तो खिला ही सकते हैं प्रीमिक्स लेके आके, तो मैं नहीं कह रही कि आप ला के आइस केक ही बनाइए, और ओनली स्पंज भी खिला सकते हो। और वो आटे वाला और सूजी वाला और अंडे वाला मेरे चैनल पे केक स्पंज की रेसिपी अपलोड है, आप जाके ज़रूर देखिएगा। बहुत ही टेस्टीदार बनता है और ये भी उससे <laughs> बहुत ही टेस्टी बनता है, क्योंकि इससे आइस केक जो बनता है। तो फ्रेंड्स मुझे ये बहुत अच्छा लगता है और हर मेरे केक की ऑर्डर जो लेती हूँ आइस केक की, वो उसमें मैं प्रीमिक्स का यूज़ करती हूँ, चॉकलेट प्रीमिक्स और वेनिला प्रीमिक्स, इसमें दो ही फ्लेवर आते हैं फ्रेंड्स। तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी और यमी लगता है खाने में। और ये देखिए फ्रेंड्स कितना स्पंजी बना है, आप देख सकते हो। और मैं भी खा के दिखा रही हूँ। हम्म सुपर टेस्ट है फ्रेंड्स। शुगर जो है वो नॉर्मल क्वांटिटी में होती है, ज़्यादा भी नहीं कम भी नहीं। तो यहाँ हम शुगर सिरप करने के बाद आइस केक एकदम परफेक्ट बनता है। तो फ्रेंड्स मेरी रेसिपी आज आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक और सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर करना। चैनल को सब्सक्राइब करने से क्या होता है, हर हमारी जो डेली की रेसिपीज़ है वो नो, उसकी नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाती है। तो वीडियो यूज़फुल लगी तो like and subscribe. Thank you for watching, bye.